जेए दोस्तों, मैं मुगे स्कुमा नोटबूक श्टडि में आउसे भी गास्वागत करता हूँ तो दोस्तों, बिहार दुरूगो का एक्जाम, बिहार एचारी का मेंस एक्जाम 29 नॉंबर को होने जा रहा है तो अंतिम 20 दिनों में आप ऐसे क्या से त्यारी करें ताकि आपके एक्जाम में कब से कब 10 से 12 नंबर बढ़ जाए तो मेरी पतली, मेरी वाइप भी आपके सब इस्पेक्टर के पोस्ट पे भी हर पुलीस में है तो उनसे मैंने एक्षप्रियंस पूचा कि आपका एक्षप्रियंस कैसा रहा था आप अन्तिम 20 दिनों में किस तरह से त्यारी कीती है तो उनका जो एक्षप्रियंस है मैं आपके साथ सेर करना चाहता हूं ताकि मुझ से जूड़े वे, मेरे चैनल से जूड़े वे, जो भी लोग हैं, या जो नहीं भी जूड़े हैं, अभी तक, तो उनको इससे फैदा मिल जाए, ताकि आप जो भी लक्ष है, आपका वर्दी आपको मिलना चाहिए, वर्दी आपका लक्ष है, तो इस वीडियो के म पहले जो है मैंने कुछ पॉइंट लिखा हूं तो उसको मैं बताते रहा हूं इस अधार पे आप पढ़िएगा तो आपका स्योर है कि नंबर जरूर बढ़ेंगे तो सबसे पहले आप क्या किजिए कि आठ घंटा सोना एकदम मस्ट है आपको अभी एकजाम का बोज होगा कि ये बुक पढ़ना है ये टॉपिक छुट गया ये ओ टॉपिक छुट गया थोड़ा सा साइंस का देख लेते है थोड़ा से ये देख लेते है नहीं आप कुछ भी हालत में कैसे भी हालत में आप पहले आठ घंटा जरूर सोईए आठ घंटा आपको सोना जरूरी है टेंसन को कम से कम लेने की कोशिस किजे तो आठ घंटा जरूरी है ठीक है? सोना दूसरा कुछ भी आप नया करने की कोशिस मत किजे मिन्स नया पढ़ने की कोशिस मत किजे आप इतने दिनों से त्यारी कर रहे हैं, छे मैने, साल पर, दो साल से आप त्यारी कर रहे हैं लगता होगा कि चलो थोड़ा सा सौतंता संगराम के ये बुक के लिश्ट को पढ़ लेते हैं अब आपको करना क्या है कि बारा घंटा अगर आप संभव हैं, अगर आप जॉप में हैं, तो दिक्कत हैं, लेकिन अगर आप एक स्टुडेंट हैं, तो बारा घंटा का आप एक रूटीन बना लिजें, जो जॉप में हैं, तो मेरा आप लोग से रिक्वेस्ट है, कि अगर प लेकिन जो student हैं, वे 12 घंटा कम से कम आपको इस 20 दिन में anyhow पढ़ना है, लगता होगा कि बहुत जादा है, नहीं फ्रेंट, पढ़ने वालों के लिए कुछ भी जादा नहीं है, तो ये 12 घंटा को कैसे divide करना है, आईए, तो 12 घंटा पढ़ना जरूरी है, exam तभी निकलेगा, इस 12 घंटा में आप 4 घंटा को क्या किजिए, set practice, जो आप आते हैं, बहुत से book मिलेंगे, तो set practice, उसमें भी अगर previous year, previous year बिहार से related, जितने भी exam हुए हैं, चाए BSSC हो, BPSC level तक के भी आप exam के, set practice को करने का कोसिस किजिए, और वैसे set practice को किजिए, जिसमें उसको describe करके द तीस minute में नहीं, जिसमें describe किया हुआ, वोगा फैदा किया कि एक question से आपको 3-4 information मिलेंगे, और वही 3-4 information आपके exam में नंबर आपके बढ़ाएंगे, तो set practice वैसे book से किजिए, जिसमें description दिया गया है, और इसके साथ साथ, इस set practice को अपने friend circle में, अगर आपके पास group है, तो आप उसके साथ discuss किजिए, नहीं है, तो कोई बात नहीं, आप अपने जो पढ़ाई के करम है, उसको जारी रखिए, तो 4 घंटा set practice, 3 घंटा आपको master video और marathon video देखना है, किनके marathon video देखना है, तो जो topic आपको लगता है कि मेरा कमजोर है, बुक से आप नहीं कर पाएंगे, त तो उनको देखके समझने की कोसिस कीजिए, यूटूब के माधियम से, मैं इसलिए यूटूब बोल रहा हूँ, क्योंकि बुक को अभी last समय में आप पढ़के confused हो जाईएगा, जल्दी समझ में नहीं आएगा, और कोई भी चीज अगर visualize है, audio के माधियम से आप सुन रहे है देख रहे हैं, तो ये आपको जल्दी सा समझ आएगा आने वाले exam के दिरों में आपको इससे काफी फैदा मिलने वाला है, तो आप master वीडियो देखिए, जो topic आपको clear नहीं है, एक मेरा आप लोग से और request है, कि अगर संभव हो पाता है, तो आप लोग Lucian या crown, Lucian book जो आपको जरूर देख लिजे, Lucian का audio series है, audio को आप लगा के सुन सकते हैं, वे भी काफी फैदे मन्द होंगे, और crown book अगर Lucian से जादा इसमें fact दिये रहते हैं, तो आपको crown book को भी देख सकते हैं, काफी अची book है, तो इसके भी audio series को, या फिर video अगर कहीं पढ़ाया जा रहा मैं भी पढ़ा रहा हूं crown को, हालक जादा नहीं हुआ, पांचे class ही पढ़ाया हूं, लेकि मैं उसे पूरे details से पढ़ा रहा हूं, तो जो भी संभव हो, आप उसको देख ले, मेरे class से देख ले, किसी और की class से भी देख ले, लेकि Lucian या crown, ने तो आपको जो topic कमजोर है, आप उसके master video को ये पार जरूर देख ले, ने श्राते हैं, आपको दो घंटा, क्यूंकि अब जो एक जाम का train बदल गया है, current affair के काफी question पूछे जाते हैं, लगभग 15-20% question जो है, 100 में आपके 15-20 questions आपको current affair के सियोर मिलेंगे, 15 question तो आपको कहीं नहीं जाएगा, तो current affair को आप ignore नहीं कर सकते हैं, तो दो घंटा समय आप दीजिए, October 2019 से लेके, November 2020 तक के आपके, November 10 तारिक तक के, जो भी आपके current affair है, उससे जाधा मत किजेगा, तो October 2019 से November 10 नॉमबर तक के, जो भी current affair है, उसको आप अच्छे से वीडियो के माध्यम से देख लीजे, या फिर आपक पढ़ना है आपको, अब ये क्या बोलते है, current affair के लिए, तो इन तीन मैक जिनों का आप वीडियो देख लीजे, यूटूब पे, तो आपको काफी से help मिलीजी, कौन से मैक जिन है, प्रतियुक्तर धर्पन का, October 2019 से लेके, आप इसको दिसंबर, प्रतियुक्तर धर्पन के, एडूटेरिया का current affair, ये तीन बूक के, आपके practice के जितने भी आपके हैं, वीडियो उसको देख लीजे, खास कर जिनों ने इसको समझाया है, स्पीडी और एडूटेरिया के, उनके आप current affair देख के जाहिएगा, जो समझाये हैं, एक पॉइंट को दो तीन लाइन में, उनके वीडियो बुजरू देख के जाहिएगा, सिर्फ fact वाले देखिएगा, तो उतने आपको beneficial नहीं होंगे, जितने आपको मैंने बताये कि, एक स्पीडी और एडूटेरिया के current affair अप्टूबर 2019 से नॉमबर 2020 तक के दो घंटे में आप डेली देखिएगा, उसको कोशिस की जगह की ज्यादा ज्यादा कर सके, नेश्ट है, एक और वन आवर यानि चार आपका चार तिन साथ नौव और एक तस घंटा में, जो लास्ट आ कि बहुत ज्यादा कुश्चें बिहारी स्पेसल से नहीं आने वाले हैं, जितने current affair आएंगे, 7-8 कुश्चें आपको मिल सकते हैं, 5-6 कुश्चें, 7-8 कुश्चें, तो आप बिहारी स्पेसल से क्या कीजे, कि बिहार का इतिहास, हिष्ट्री जो है बिहार का उसको देख ल रही है, बस इतना ही मैं जादा नहीं बोलूँगा, current योजनाई जो चल रही है, इसको आप कर लिजे बिहारी स्पेसल के लिए, हाला कि जब आप सेट प्रेक्टिस कीजेगा, BPSC, BSSC, बिहार के एक्जाम के लिए, तो उसमें बिहार के कुश्चें आपको मिल जाएंगे, तो वहाँ से भी ये कवर हो जाएगा, बट आप अलग से एक बार बिहार का इतिहास, तो तन्ता संग्रा, गुगोल और current की योजनाई जो भी हासरकार की चल भी है, इसको देख लिजे, तो दोस्तों ये थे आपके 10 घंटा, GK से related जहां से कुश्चें आएंगे, अब आप को इसमें आपके math और reasoning भी पूछे जाएंगे, तो आप उसके लिए कम से कम 15-20 questions, 20 questions तो जरूर मिलेंगे math और reasoning से, तो जो बच्चे science background के हैं, math background के हैं, तो उनको तो दिक्कत नहीं होगा, लेकिन जो arts के हैं, जो normal VPSC के तियारी करते हैं, आपके normal competition का GK वाले तियारी करते है, तो आईए, उनको मैं suggestion दे दे रहा हूँ, हाला कि जो त्यारी कर रहे हैं, railway के SSC क्यों, तो उनके लिए जो reading नहीं है, उनका already ये सब कभर रहता है, लेकिन जो सिर्फ और सिर्फ GK प्यास रित रहते हैं, तो उनके लिए मैं last के 20 दिन के लिए बस आपको ये बोल रहा ह simple and compound interest, तता औस average और time और speed जिसमें आपका now और rail वाला जो question रहता है, तो ये पांश topic ही किजिए, मैं नहीं बोलूगा बहुत से 10 कमसे का 15 topic तो आपको जरूर मिलेंगे math के लिए, तो इतना अगर आप कर लेते हैं, और formula जितना भी आपको formula है, tricky formula वो गया या formula उसको एक बार आप रट लिजिए, ठाकि आप पता नहीं, अगर एक्जाम में सायदो formula बेस पर question आ जाए, तो आप वहाँ से निकाल सकते हैं, तो परतिसत, लाभानी, सधारण चक्रिविदी भी आज, और सट, टाइम इंडिप, इतने chapter को आप आरस और ग्रवाल या फिर practice state के माध्यम से, इसको आप अच्छे से कर लिजे, या कोई भी अच्छे math के book हैं, कोई पढ़ाने वाले भी हैं, तो भी उनके साथ लग के आप ये 5 chapter को आप कर लिजे, आपके question, 60% question अगर आपने अभी तक त्यारी ठीक से नहीं किया है, इनका तो reasoning की बात कर ले, तो reasoning में आप, मैं उनी के इसको अच्छे से करी रहे होंगे, तो reasoning के लिए आपको relation यानी blood relation, आपका जो होता है, कि माता का है, बेटा है, पूत्र है, तो कैसे होंगे, उनसे संबंध जो निकाला जाता है, तो blood relation के question आप किजिएगा, उसके साथ साथ space, space means होता है न, एक कुर्सी के चारो और बैठे ह सीता राम के सामने बैठी हुई है, या फिर दाईयंग से पांचवा स्थान उनका है, ऐसा जो question आता है, तो space वाले question कर लिजे, relation, blood relation किजिए, calendar, calendar जो date निकालने आता है, वो 2020 में अभी चल रहा है, तो आपका leap year, non leap year, इस तरह के question आता है, तो calendar वाले question आप कर लिजे, clock, घंटे और second की सुई से जैसे मन्दित question आते हैं, उसको करके जाएए, और coding, decoding इसको जरूर कर लिजेगा, तो ये पांच topic किदर से, और ये चार और एक फर्मूला पांच topic किदर से, दश topic को आप करके जाएए, प्रैक्टिस से के माधियम से previous years, और हो सके, तो अपने book के मा भाई हैं, दीदी है, या दोस्त है, जो इसमें math और science background के, तो उनके माधियम से आप इसको करके जाएए, definitely मैं बोलता हूँ, कि अगर 20 question यहां से आते हैं, 18 question आते हैं, तो आप 60% या 50% तो sure करके जाएएगा, बस इसी पांच topic से पुरा book करने का कोशिस किजेगा, नहीं हो पाईएगा, तो I hope आप लोग को यह जो मैं रनलीती बताया हूँ, कि कैसे आपको यह करना है, ताकि आपके 10 से 12 question बढ़ जाए, तो I hope आप लोग को या अच्छा से समझ में आया होगा, तो अगर समझ में आया, तो मेरी बातों को आप comment करके मुझे बताये कि कैसा लगा, औ लोगों के बीच इसको share कर दीजे ताकि और भी बच्चे इसके benefit उठा सेके, तो मिलते हैं हम लोग नेश वीडियो में चेहें,